नमस्कार, मैं हूँ स्वतंत्र फोटो जर्नलिस्ट मनोज अलीगढ़ी और मेरे साथ कैमरे पर हैं अजीत बांगड़ी साहब। मैं आज आया हूँ DS degree college. मेरे साथ में हैं डॉक्टर मुकेश भारद्वाज जी, प्राचार्य DS degree college. सर, आपका स्वागत है, नमस्कार।
धन्यवाद।
सर, मैं कॉलेज कई दिनों से यहाँ पर आ रहा हूँ और लगातार देख रहा हूँ कि बच्चों की अंक तालिकाएँ नहीं आई हैं, उनकी जो परीक्षाओं का परिणाम है वो सामने नहीं आया। आखिर इस हिबा हीला हवाली के पीछे प्राचार्य महोदय आप या आपके शिक्षक जिम्मेदार हैं? बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ हो रहा है, क्या कहना चाहेंगे सर?
देखिए, जहाँ तक मार्कशीट मिलने की बात है, जो भी मार्कशीट हमें यूनिवर्सिटी से प्राप्त होती हैं, जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी का मामला है, वो हम साथ के साथ बंटवाते हैं। जो बच्चा आता है हमारे पास, जो हमें उपलब्ध नहीं हो पा रही हैं, हम वो लगातार वहाँ संपर्क करते हैं। हम अपना आदमी भेजते हैं वहाँ से मार्कशीट और डिग्री कलेक्ट करने के लिए। यहाँ के रिजल्ट की बात, जो भीड़ आप देख रहे हैं, जो बच्चे हैं सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के, उनके रिजल्ट में कुछ गलतियाँ हैं। वो गलतियाँ ये हैं कि बहुत सारे बच्चे फेल दर्शाए जा रहे हैं, जिसके लिए माननीय जो रजिस्ट्रार हैं उन्होंने एक पत्र हमें भेजा। तो उसकी जो भी गलतियाँ हैं हम उनकी सारी एप्लीकेशंस लेके, जो लगभग पौने चार पौने पाँच सौ के करीब हमारे पास एप्लीकेशंस आई, जो हमारी हेल्प डेस्क हेल्प डेस्क है, जो बच्चों की सहायता के लिए हमने यहाँ पे बनाई हुई है, उसके थ्रू हमने अभी साढ़े चार सौ से लेके पौने पाँच सौ तक एप्लीकेशंस जिनमें सुधार होना है रिजल्ट में, वो हमने वहाँ पे रिसीव कराई है। तो हम अपनी तरफ से बच्चों की हर हेल्प कर रहे हैं और जो भी हमारे सामने प्रॉब्लम आ रही है, हम तुरंत विश्वविद्यालय को इसके बारे में अवगत करा रहे हैं।
कई दशक से देख रहा हूँ कि आप पहले प्रॉक्टर थे, बच्चों के हक और हुकूक के लिए एडमिनिस्ट्रेशन से भिड़ जाते थे, लेकिन जब प्राचार्य बने तो परीक्षा के परिणाम बेहतर होने की जगह गुणवत्ता OMR Seet में परीक्षाएँ कराई जा रही हैं। क्या ये बच्चों की बेहतर भविष्य से खिलवाड़ तो नहीं? पति थे वो कहते थे जो बच्चे लिखते हैं पढ़ते हैं वो बहुत लंबी यात्रा करते हैं, लेकिन OMR Seet के माध्यम से कौन सी नई शिक्षा प्रणाली दर्शाना चाहते हैं आप लोग?
देखिए, जो परीक्षा कराना है उसमें जो निर्णय होते हैं वो परीक्षा समिति में होते हैं और मैं समझता हूँ कि लगातार अब OMR ही हो रहा है। काफ़ी दो तीन परीक्षाएं हो गई हमारी, वो OMR की हो रही हैं और जो निकट भविष्य में होने वाली है वो भी OMR की होने जा रही है। उसके पीछे जब रजिस्ट्रार साहब से बातें हुई तो अगर हम कहें कि अभी विश्वविद्यालय की जो भवन है, विश्वविद्यालय का जो भवन है वो बन के तैयार नहीं हुआ है, तो कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं वहाँ पे भी, लेकिन सिर्फ OMR ही परीक्षा नहीं होनी चाहिए, लिखित परीक्षा भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे इस चीज़ से दूर होते जा रहे हैं और मैं अपनी तरफ से एक सुझाव देना चाहता हूँ कि जो एक मिश्रित वो था कि जिसमें हम शॉर्ट आंसर क्वेश्चन पूछते थे, जिसमें हम ये जो ऑब्जेक्टिव हैं ऐसे पूछते थे और लॉन्ग आंसर पूछते थे, वो बेहतर प्रणाली मानी जाती है और उसी को हमें कहिएगा कि फॉलो करना चाहिए।
प्राचार्य महोदय, हम देख रहे हैं कि M A, B A, B S C, B com के जो छात्र हैं वो लगातार परिसर में भ्रमण कर रहे हैं, उनकी आंसर शीट नहीं आ रही है, वो असंतुष्ट हैं। वहीं सुनने में आ रहा है कि बच्चों की सीट्स कम कर दी हैं, आखिर इसके पीछे कौन जिम्मेदार है सर?
देखिए, अभी आपने पढ़ा होगा, अखबार में भी आया था कि जो हमारी हमारा हमारा जो एफिलिएशन था पहले डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा से था। जब नई यूनिवर्सिटी बनी, स्थापित हुई राजा महेंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी, तो जितने भी चार जिलों के कॉलेजेस थे, चाहे वो हाथरस के कॉलेज हों, चाहे अलीगढ़ के कॉलेज हों, चाहे कासगंज के कॉलेज हों, चाहे एटा के कॉलेज हों, तो जो अलीगढ़ मंडल के ज़िले थे उनमें जितने भी महाविद्यालय हैं वो सब हम राजा महेंद्र प्रताप विश्वविद्यालय से एफिलिएट हो गए। हमारी पुरानी सीटें हैं जो हमें आगरा विश्वविद्यालय ने दी थी, लेकिन अचानक वो सीटें राजा महेंद्र प्रताप विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा कम कर दी गई। और अब हम क्या कर सकते हैं कि भाई अगर हमारे पास सीट कम है, हम तो विश्वविद्यालय के अनुसार ही काम करेंगे जो विश्वविद्यालय हमें कहेगा। विश्वविद्यालय का जो आदेश होगा वो हमें मैंडेटरी होता है मानना, वो जितनी सीट करेंगे। लेकिन हमने इस बारे में उनको भी लिखा है, क्योंकि ये जो निर्णय था ये गलत समय पे आया, ये सम, समय नहीं था सीट कम करने का, क्योंकि परीक्षा जो प्रवेश की प्रक्रिया थी वो अगर हमने आवेदन मांगे हैं तो हमने आवेदन अपनी उन सीटों के अनुसार मांगे जो हमें डॉक्टर भीमराव विश्वविद्यालय से मिली हुई थी, लेकिन आपने बीच में उन्हें कम किया, इससे छात्रों में भी आक्रोश हुआ और हमें भी समस्या आई। लेकिन भाई यूनिवर्सिटी का निर्णय सर्वोपरि है तो मानना तो हमें है ही, तो उसी के अनुसार हम उसको कर भी रहे हैं। लेकिन मेरा मानना है कि इस प्रकार के निर्णय अगर लिए जाएं तो ये सत्र प्रारंभ होने से पहले या प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ होने से पहले लिए जाने चाहिए, जिससे छात्रों में भी आक्रोश ना हो और महाविद्यालय प्रशासन को भी समस्या ना उठानी पड़े।
मैं हूं मनोज अलीगढ़ी और मेरे साथ में कैमरे पर हैं अजीत बांगड़ी साहब, प्राचार्य और DS_Degree college से। सर, जैसा कि आपने बताया कि अधर में इस तरीके की बातें आ रही हैं, राजा महेंद्र प्रताप के कुलपति जी ने एक कीर्तिमान स्थापित किया है। उत्तर प्रदेश में सबसे पहले जितने भी राज्य विश्वविद्यालय हैं उनमें सबसे पहले परीक्षा कराने का सेहरा उन्हीं को बन रहा है और आप सर उसमें कमियां निकाल रहे हैं।
नहीं, मैं कमियां नहीं निकाल रहा हूं। ये अच्छी बात है कि अगर वो कह रहे हैं मैं कमियां नहीं निकालूंगा, और हमें तो गर्व का वो होना चाहिए कि हमारा विश्वविद्यालय सबसे पहले रिजल्ट निकाल रहा है।
और लेकिन अभी बच्चे भी आए हैं, उनमें खामियां भी हैं। मेरा उनको कोई क्रिटिसाइज़ करने से मतलब नहीं है। मैं सिर्फ एक बात कह रहा हूँ कि छात्र के सर्वांगीण विकास के लिए OMR अकेली प्रणाली ठीक नहीं है। उसके लिए चाहे हम लॉन्ग आंसर जो होते हैं उनको करें, शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस को करें और ऑब्जेक्टिव करें। और ये तो अच्छी बात है कि वो एफिशिएंट हैं, इसका मतलब कि अगर रिजल्ट निकल रहे हैं उस पर मेरा कोई कमेंट मैं नहीं कर सकता।
पिछले दिनों मेरी आदरणीय कुलपति जी से मुलाकात हुई थी, चंद्रशेखर सर से, कुलपति राजा महेंद्र प्रताप। उन्होंने कहा था कि बच्चों के अधिकारों के लिए, बच्चों के हित के लिए चाहे मुझे कोई भी कुर्बानी देनी पड़े तो मैं देने को तैयार हूँ। उस कुर्बानी का परिणाम ये हुआ कि कुलपति कार्यालय पर सर अक्सर मैं देखता हूँ कुछ अभी अबोध बालक ही कहूँगा मैं उनको, जो सीधे कुलपति कार्यालय पर जाकर प्रदर्शन करते हैं, उनसे अभद्रता की समाचार प्रकाशित हो रहे हैं। आखिर ये कौन सी शिक्षा प्रणाली है जो गुरुओं से अभद्र व्यवहार और अक्सर घेराव के प्रकरण सामने आते रहते हैं? क्या कहना चाहेंगे सर इस पर?
देखिए, कभी-कभी जोश में होश नहीं खोना चाहिए। अगर आप कह रहे हैं कि अभद्रता और ये है तो इसका तो मैं कभी समर्थन नहीं करूँगा। जो भी जायज़ मांग है हंड्रेड परसेंट, चाहे वो कुलपति जी से मांगी जाएं, चाहे कॉलेज प्राचार्य से मांगी जाएं, जो जायज़ मांग होती हैं उनके समा, लेकिन कभी भी छात्रों को जोश में आके अपने होश नहीं खोने चाहिए। और जो भी डिमांड हो उनका एक तरीका होता है। मैं उसके समाधान के भी कहता हूँ कि भाई कुलपति जी को ही समाधान करना है और कॉलेज प्राचार्य होने के नाते उनकी समस्या का हमें शालीनता का परिचय देना चाहिए।
सैकड़ों बच्चे और उनके अभिभावकों के का सवाल है, लेकिन वहीं पर फीस वृद्धि की लगातार बढ़ रही है, जिससे आम बच्चों की जो गरीब, शोषित और वंचित परिवार हैं, उनकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर होने के चलते उनका शिक्षा का अधिकार कमर तोड़ता हुआ नजर आ रहा है। सर क्या कहेंगे सर?
कुछ मदों में अभी हमारे राजा महेंद्र प्रताप विश्वविद्यालय ने भी एक जो हमारा क्रीड़ा शुल्क है उसको बढ़ाया है और दो तीन शुल्क और हैं, प्रोसेसिंग शुल्क भी है और जो एल्यूमिनाई शुल्क है, डिग्री शुल्क है, इस तरीके के शुल्क हैं लगे हैं। वार्ता भी हुई है, लेकिन जो निदान है वो विश्वविद्यालय स्तर से ही होगा, क्योंकि महाविद्यालय को ना तो शुल्क बढ़ाने का अधिकार है और ना ही किसी प्रकार का शुल्क महाविद्यालय बढ़ा सकता है।
सर, बहुत से छात्रों ने और आप जैसे शिक्षकों ने आगरा विश्वविद्यालय से पीड़ित होकर, या डिग्री की बात हो या मार्कशीट की बात हो या बहुत सी समस्याएं आ रही थी, उसको लेकर एक मुहिम शुरू हुई अलीगढ़ में यूनिवर्सिटी बनवाने के लिए।
एक शुरुआत करने के लिए, जिसमें आप काफ़ी हद तक सफल भी हुए। लेकिन सर वहीं पर समस्या जस के तस है, समय पर परिणाम मतलब अंक तालिकाएँ नहीं आ रही हैं, शिक्षक जो छात्र हैं उनको काफ़ी समस्याएं हो रही हैं, विश्वविद्यालय के और कॉलेजेस के चक्कर काटने पड़ रहे हैं। तो सर आगरा विश्वविद्यालय और राजा महेंद्र प्रताप विश्वविद्यालय अलीगढ़ में अब कहाँ, दोनों में कहाँ से कहाँ तक संतुष्ट अपने आप को महसूस कर रहे हैं सर?
देखिए, आगरा विश्वविद्यालय पे बोझ बढ़ा हुआ था, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अभी शैशव काल में है ये विश्वविद्यालय। अभी आकलन करना मैं समझता हूँ जल्दबाजी है। अभी छात्र भी कम हुए हैं यहाँ पे, छात्र कम हुए हैं क्योंकि चार ही जिलों के छात्र हैं। लेकिन जब भी आप तुलना करेंगे तो ये तुलना के लिए समय चाहिए। राजा महेंद्र प्रताप विश्वविद्यालय की तुलना या कोई भी नया विश्वविद्यालय बने उसकी तुलना के लिए समय चाहिए। और कितना खरा विश्वविद्यालय उतरता है अपने उद्देश्यों पे, इसके लिए तो समय हमें देना पड़ेगा।
साथियों, मैं हूं आपका मनोज अलीगढ़ी और जो भी मुझे छात्र और छात्राएं, शिक्षक, प्राचार्य और यहाँ तक कि कुलपति महोदय भी अगर आप देख रहे हैं तो बच्चों की समस्या के मद्देनज़र एक मजबूत कदम उठाएं और जो भी छात्र छात्राएं अपनी परेशानी से पीड़ित हैं, लगातार विश्वविद्यालय के या कॉलेजेस के चक्कर काट रहे हैं, वो कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या को ज़रूर लिख दें, जिससे कि सीधे प्राचार्य महोदय तक वो बात पहुंचेगी और हम प्रयास करेंगे छात्र छात्राओं की पीड़ा को माननीय कुलपति जी तक पहुंचाएं और इस पीड़ा से जल्द से जल्द निजात दिलाएं। मैं हूं मनोज अलीगढ़ी और मेरे साथ में हैं अजीत बांगड़ी साहब। जो भी हमें देख और सुन रहे हैं, कृपया चैनल लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है।